नमस्कार दोस्तों, कितना अच्छा हो हमारे खेत में सैलानियों का मेला लग जाए, यानी कि खूब सारे टूरिस्ट आए और हम खूब सारा पैसा कमाएं। ऐसा बिल्कुल हो सकता है, आप कर सकते हैं। आप agro tourism business है उसको अपना सकते हैं। अगर आपका खेत किसी बड़े शहर के पास है या किसी पहाड़ी इलाके में है या ऐसी जगह पर है जो अपने आप में यूनिक है, यानी कि प्राकृतिक रूप से बहुत समृद्ध है, उसको आप agro tourism साइट के रूप में डेवलप कर सकते हैं और बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं। और इसके लिए आपको सिर्फ इतना करना है कि आपको ऑर्गेनिक खेती की तरफ जाना है और जो शहरी जिंदगी में लोग हैं, जो शहरी भागदौड़ से थक चुके हैं और जो सुकून के कुछ पल चाहते हैं, उनको अपने खेत में बुलाना है। उनका जो हॉलिडे वेकेशन है उसको स्पेशल बनाना है, तो आप बहुत अच्छा पैसा कमा रहे हैं। और भारत में जो लोग agro tourism कर रहे हैं वो बहुत अच्छा पैसा बना रहे हैं, सालाना 1 करोड़ रुपए से ज़्यादा वो कमाई कर रहे हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि agro tourism आप कैसे शुरू कर सकते हैं और agro tourism होता क्या है, उसके लिए आपको पैसा कितना चाहिए, कितना निवेश चाहिए, और अगर आप agro tourism शुरू करते हैं तो आपको कितनी सब्सिडी मिलेगी, कहाँ से loan मिल सकता है और कौन सी आपको इसके लिए परमिशन चाहिए, कौन सा लाइसेंस चाहिए और क्या क्या आपको करना होगा। A to Z जानकारी आपको agro tourism के बारे में आज मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, हम जानते हैं agro tourism है क्या चीज़। आप देख रहे हैं freedom app farming Hindi channel और मैं हूं आपके साथ कुमार पवन। दोस्तों, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप प्लीज सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, जब हम बात करते हैं agro tourism की, तो सबसे पहले यह जानना जरूरी है कि agro tourism आखिर है क्या चीज। agro tourism ये एक अंग्रेजी का शब्द है, अगर हम हिंदी में समझें तो कृषि पर्यटन, यानी कि लोग जो पर्यटक हैं वो खेतों में आए, सैलानी खेतों में आए, वहां पर रहें, वहां की जिंदगी को जिए, उसके बाद वो उसको समझे और अपने भीतर आत्मसात करे और जिंदगी को एंजॉय करे, और इससे जो किसान है उसको अतिरिक्त कमाई हो और जो लोग agro tourism में जुड़े हैं उनको अलग से पैसा मिले, यानी कि खेती के साथ साथ उनको कमाने का दूसरा जरिया भी मिले। तो इसको कहते हैं agro tourism, यानी कि कृषि पर्यटन। दोस्तों, अगर आप अपने खेत को agro tourism साइट बनाना चाहते हैं, यानी कि कृषि पर्यटन के लिए केंद्र बनाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको 3 चीज़ों की आवश्यकता होगी। इसके 3 जो मूलभूत सिद्धांत है उनको आपको समझना पड़ेगा। इसके लिए पहला सिद्धांत यह है कि आपके खेत में, यानी कि आपकी साइट पर कुछ अनोखापन होना चाहिए, कुछ ऐसी नई चीज़ जिसको देखकर टूरिस्ट बहुत उत्सुक हों, जिसको वो एंजॉय करें, जिसके लिए वो दूर से आएं और वहां पर रुकें। इसमें आप कुछ ऐसे एनिमल्स को रख सकते हैं, ऑर्गेनिक फार्मिंग कर सकते हैं, कुछ खेल ऐसे रख सकते हैं जो बिल्कुल ग्रामीण जीवन से जुड़े हों, जो बहुत ही अच्छे हों और प्राकृतिक वातावरण या प्राकृतिक आवास ऐसा हो जिसको एंजॉय करने के लिए लोग आपके खेत तक या आपके टूरिज्म साइट तक पहुंचे। आप चाहें तो अपने खेत में फूलों की एक वैरायटी उगा सकते हैं, बहुत सारे अलग अलग फूल उगाएंगे तो लोग उसको देखने के लिए, वहां पर अपना वक्त बिताने के लिए, अपनी हॉलीडेज को एंजॉय करने के लिए वहां पर आ सकते हैं। तो ये बात हुई पहली कि आपका जो खेत है उसको एक आप यूनिक साइट बनाइए, ऐसी चीज़ जो लोगों को दूसरी जगह ना मिले, तो आपकी खेत में आने वाले या आपकी साइट पर आने वाले लोगों की संख्या है वो बहुत ज़्यादा होगी। Agro tourism के लिए दूसरा जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो है आतिथ्य सत्कार के लिए उचित व्यवस्था, यानी कि जो लोग आपके खेत में आएंगे, जो agro tourism साइट पर आएंगे, वहां पर उनके रहने के लिए अच्छी व्यवस्था हो, यानी कि उनके रुकने के लिए साफ सुथरा अच्छा मकान हो, वो वहां पर कंफर्टेबल आरामदायक स्थिति में रह पाएं। और इसके अलावा उनके लिए हर चीज़ हो, जैसे रहने के लिए मकान हो, पानी हो, भोजन हो, और साथ ही उनके लिए अगर गर्मी का मौसम है तो वहाँ पंखा, कूलर या एसी की व्यवस्था हो। अगर आप एसी नहीं लगाना चाहते तो कूलर की व्यवस्था हो। अगर सर्दी का मौसम है तो वहाँ पर सर्दी से बचने के लिए संसाधन हो। अगर बारिश का मौसम है तो बारिश से बचने के लिए वहाँ पर व्यवस्था हो, यानी कि उनके रहने के लिए आरामदायक व्यवस्था हो। दोस्तों, जो पर्यटक आपके वहाँ पर आएंगे आपकी साइट पर, उनके लिए आप कुछ एक्टिविटीज़ की व्यवस्था कर सकते हैं, जैसे बैलगाड़ी या ऊंट गाड़ी की सवारी करवाना। इसके अलावा वहाँ पर फिशरीज़ की व्यवस्था कर सकते हैं। आप चाहें तो उनको वहाँ पर खाना पकाने यानी कि सामूहिक भोजन बनाने की एक्टिविटी में भी शामिल कर सकते हैं। आप अपने खेत को पूरी तरह से ऑर्गेनिक अगर फार्मिंग करते हैं, साइट बनाते हैं, तो उनको ऑर्गेनिक फूड आप वहाँ पर अवेलेबल करा सकते हैं। पूरी तरह से शुद्ध जो प्राकृतिक खाना है वो उसको खाना पसंद करेंगे, ताकि उनको ज़्यादा दिक्कत ना हो, वो अपना हेल्थ बेनिफिट वहाँ पर ले पाए। तो इस तरह की एक्टिविटीज़ को अगर वहाँ पर आप करेंगे, ग्रामीण जीवन से जुड़ी एक्टिविटीज़ जैसे कोई खेल है या कोई सवारी है, चाहे ऊंट की सवारी हो या बैलगाड़ी की सवारी हो, ऐसी एक्टिविटीज़ में पर्यटक वहाँ पर आना पसंद करते हैं। और दोस्तों, तीसरी जो चीज़ है वो आप कर सकते हैं ग्रामीण शिल्प के जुड़ी चीज़ें, यानी कि जो आप मकान बनाएंगे अपने agri tourism साइट पर, आप जैसे बहुत ही आकर्षक झोंपड़ा बना सकते हैं, आप कच्चा मकान बना सकते हैं, क्योंकि लोग कच्चे मकान में रहने का अनुभव है उसको भी महसूस करना चाहते हैं। आप अपने इलाके के हिसाब से जो आपका स्थानीय कल्चर है, चाहे आपका झोंपड़ा है, झोंपड़ों के भी अलग अलग तरीके हैं, जैसे राजस्थान में बनने वाले झोंपड़े अलग होते हैं, अगर आप महाराष्ट्र में जाएंगे तो वहाँ के झोंपड़े अलग होते हैं। तो आप अपने स्थानीय स्तर पर जो झोंपड़े हैं, जो आपका शिल्प कला है, उसको वहाँ पर डिस्प्ले करेंगे तो बहुत अच्छा आपको बेनिफिट मिलेगा, लोग वहाँ पर आना पसंद करेंगे। और आपके जो स्थानीय स्तर पर जो फूड है उसको भी अगर आप प्रमोट करेंगे, वहाँ पर अवेलेबल कराएंगे, तो भी लोग वहाँ पर आना पसंद करेंगे, क्योंकि जो फूड है वो बहुत अच्छे से वहाँ पर अवेलेबल होता है, तो लोग आते हैं, क्योंकि स्थानीय फूड, उस इलाके का फूड खाना लोग पसंद करते हैं जो बाहर से आते हैं। दोस्तों, कुल मिलाकर agro tourism है उसमें लोग ग्रामीण जीवन की झलक तलाशने के लिए आते हैं, यानी कि शहरों में रहने वाले लोग अपनी भागदौड़ भरी जिंदगी, रूटीन लाइफ से कुछ चुनिंदा पल, कुछ बेहतर पल वहां पर बिताने आते हैं, आराम से सुकून के पल, जिसमें वो ग्रामीण जीवन को महसूस करें और अपना स्वास्थ्य लाभ यानी कि हेल्थ बेनिफिट्स भी उनको मिले। ये दोनों चीज़ें अगर आप वहां पर प्रोवाइड करा सकते हैं तो आपका जो agro tourism का बिजनेस है वो बहुत अच्छे से चलेगा। अब बात आती है दोस्तों कि आप agro tourism का बिजनेस शुरू कैसे करें।
तो उसके लिए जो पहली चीज आपको चाहिए होगी वो चाहिए मजबूत इच्छा शक्ति, यानी कि जब आपके अंदर एक इरादा होगा कुछ नया करने का, कुछ नया काम करके पैसा कमाने का, तब आप ये कर सकते हैं। तो Agro Tourism के लिए सबसे पहले आपको इच्छा शक्ति पैदा करनी है, यानी कि एक संकल्प बनाना है अपना काम शुरू करने के लिए। दूसरा काम आपको ये करना है कि आपकी जो साइट है उसको आपको डिसाइड करना है कि आपका जो खेत है जहां पर आप Agro Tourism साइट शुरू करना चाहते हैं वो कौन सी है, उसको चयन करना है, उसको डिसाइड करना है। अगर आपके पास खेत नहीं है, आप शहर में रहते हो, तो आप अपने शहर के आसपास का कोई खेत, ऐसी साइट, ऐसी जगह है, उसको किराए पर ले सकते हैं, लीज पर ले सकते हैं और वहां पर Agro Tourism शुरू कर सकते हैं। और तीसरी चीज, आपको जो पैसा इसमें चाहिएगा, शुरुआत में आपको जो पैसा इन्वेस्टमेंट चाहिए उसकी व्यवस्था करना। तो ये तीन चीज अगर आप करेंगे तो आपके लिए ये बिजनेस शुरू करना बहुत आसान हो जाएगा। और दोस्तों, जब आप Agro Tourism की शुरुआत करेंगे तो आपको 2 एकड़ से लेकर 5 एकड़ तक की जमीन की आवश्यकता होगी, यानी कि कुछ जमीन ऐसी जिस पर आप ऑर्गेनिक तरीके से खेती करें, यानी कि सब्जियां उगाएं, अनाज उगाएं जो पूरी तरह से प्योर ऑर्गेनिक हो, ताकि लोग वहां पर उस भोजन का आनंद उठाने के लिए वहां पर आए और वहां पर आकर वो खुद अपने हाथ से सब्जियों को तोड़ें, वहां पर पकाएं और भोजन खाएं। ऐसी एक्टिविटीज वहां पर आपको उपलब्ध करवाने के लिए खेत है वो चाहिए होगा। दूसरा, आपको जो कुछ वहां पर स्ट्रक्चर बनाने होंगे, रहने के लिए मकान बनाने होंगे, उसके लिए भी आवश्यकता होगी। तो कम से कम 2 एकड़ जमीन आपको चाहिए। 2 एकड़ जमीन में आप अच्छे से Agro Tourism साइट की शुरुआत कर सकते हैं। अगर आपके पास 5 एकड़ जमीन हो तो बहुत अच्छा है, अगर 5 से ज़्यादा हो, 10 एकड़ हो तो और भी अच्छा है। यानी कि बड़ी ज़्यादा ज़मीन पर बहुत अच्छे से आप Agro Tourism की शुरुआत कर सकते हैं। और भारत में Agro Tourism बहुत अच्छे से चल रहा है, बहुत ज़बरदस्त तरीके से कामयाब है। तो दोस्तों, अगर आप Agro Tourism की शुरुआत करेंगे तो इन्वेस्टमेंट कितना चाहिए, ये बहुत बड़ा सवाल है, कितना पैसा आपको चाहिए होगा। दोस्तों, जब आप Agro Tourism साइट की शुरुआत करेंगे तो आपको कौन से लाइसेंस और आपको कौन सी परमिशन है वो चाहिए होगी। तो सबसे पहले अगर आप Agro Tourism की शुरुआत करना चाहते हैं तो आपको, आपके पास कोई ऐसी संस्था है या ऐसा कोई कंपनी का नाम है या ऐसा बैनर है जिसके साथ आप मिलकर शुरुआत कर सकते हैं। नहीं तो आपको एक कंपनी बनानी होगी छोटी सी, उसको आप बना सकते हैं, रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। इसके अलावा आपका जो लोकल बॉडी है, यानी कि आपकी ग्राम पंचायत है या आपकी नगर पालिका है या आपका नगर निगम है, उससे आपको परमिशन लेनी होगी, अनुमति लेनी होगी, एनओसी लेनी होगी, उनको सूचना देनी होगी कि मैं अपने खेत में या अपने जो लोकल साइट है उस पर एक टूरिज्म से जुड़ी एक्टिविटी शुरू कर रहे हैं, Agro Tourism का एक साइट शुरू कर रहे हैं, तो उसकी जानकारी देकर आप वहां से परमिशन लाइसेंस ले सकते हैं। और आपको इसके लिए फायर सेफ्टी क्लियरेंस भी लेना होगा। वहां पर आपको जो फायर सेफ्टी से जुड़े बंदोबस्त है वो भी करने होंगे, ताकि किसी तरह का हादसा हो तो आपके पास वहां पर उससे निपटने के लिए फायर सेफ्टी उपकरण होना जरूरी है। इस तरह से आपको जीएसटी के लिए भी रजिस्ट्रेशन करवाना होगा और दूसरे जो टैक्स से जुड़ी रजिस्ट्रेशन है वो भी आपको करवाने होंगे। ये बहुत ही आसानी से सब कुछ हो जाएगा। अगर आप किसी सीए की मदद लेंगे तो बहुत आसानी से सब कुछ मैनेज हो जाएगा। ये तो बात हुई दोस्तों क्लियरेंस और लाइसेंस की। अब बात आती है इन्वेस्टमेंट की।
दोस्तों, जब आप agro tourism की शुरुआत करेंगे तो आपको कम से कम 5 लाख रुपए की पूंजी अगर आपके पास होगी तो बहुत अच्छा होगा, आप अच्छी शुरुआत कर सकते हैं। 5 लाख रुपए से आप वहाँ पर जो लोकल अगर लेवल पर आप झोंपड़ा या कुछ स्ट्रक्चर तैयार करते हैं तो उसके लिए भी आप बंदोबस्त कर सकते हैं। जो आप किचन वहाँ पर बनाएंगे उसके लिए व्यवस्था आपको करनी होगी, बर्तन खरीदने होंगे, खाना पकाने के साधन बनाने होंगे। इस तरह से जो लोग आएंगे उनके लिए आप पंखे कूलर की व्यवस्था करनी होगी, वहाँ पर बेड या बिस्तर लगाने की व्यवस्था करनी होगी। उनके लिए आप जो एक्टिविटीज़ करेंगे, चाहे बैलगाड़ी हो या दूसरी कोई व्यवस्था है, उसके लिए भी आपको थोड़ा पैसा चाहिए होगा। आप छोटे स्तर पर 5 लाख रुपए से शुरुआत कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो बड़े स्तर पर भी बिजनेस कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही प्रॉफिट वाला बिजनेस है। इसके लिए आपको 50 लाख रुपए की व्यवस्था हो जाए तो बहुत अच्छा बड़े स्तर पर आप काम शुरू कर सकते हैं। अगर आपके पास पैसा नहीं है लेकिन आप agro tourism शुरू करना चाहते हैं तब क्या करें? तो उसके लिए मैं आपको बताता हूं, कुछ आप बंदोबस्त कर सकते हैं। आप चाहें तो बिजनेस loan ले सकते हैं। स्टार्टअप योजना है, स्टार्टअप इंडिया है, उसके तहत अपना जो एक्टिविटी है उसको स्टार्टअप के तहत आप उसको रजिस्ट्रेशन करवा के वहां से loan ले सकते हैं, आपको सब्सिडी भी मिल जाएगी। और इसी तरह से आप मुद्रा loan ले सकते हैं, 10 लाख रुपए तक का मुद्रा loan आपको मिल सकता है agro tourism के लिए। और इसी तरह से अगर आप उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं तो उत्तर प्रदेश सरकार आपको 20 लाख रुपए तक की सब्सिडी देती है, उसका फायदा ले सकते हैं। अगर आप हिमाचल प्रदेश के रहने वाले हैं तो आपको वहां पर 1 करोड़ रुपए का loan मिल जाएगा और उस पर 30% कैपिटल सब्सिडी भी मिल जाएगी। और अगर आप राजस्थान के रहने वाले हैं तो वहां पर आपको ग्रामीण पर्यटन प्रोत्साहन योजना है, उसका भी आप फायदा उठा सकते हैं। तो हर राज्य में कोई न कोई योजना है जो पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए होती है। जिस भी राज्य के आप रहने वाले हैं वहां उस राज्य की जो पर्यटन विभाग है, टूरिज्म डिपार्टमेंट है, उससे संपर्क करके वहां उस स्कीम का फायदा उठा सकते हैं। अपने नज़दीक के बैंक में जाकर आप loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आपको loan आसानी से मिल जाएगा। ये तो बात हुई दोस्तों कि आप agro tourism जब शुरू करेंगे तो आपको क्या क्या चीजें चाहिए होगी। अब बात आती है कि जब आप agro tourism शुरू करेंगे तो इसके फायदे क्या होंगे। तो इसके फायदे 3 लोगों को होंगे। 3 लोगों को, उनमें सबसे पहला जो फायदा है वो होगा किसान को। जो किसान agro tourism की शुरुआत करेगा, खेती के साथ पर्यटन के व्यवसाय में उतरेगा, एग्रीप्रेन्योर बनेगा, उसको बेनिफिट होगा, क्योंकि वो खेती बाड़ी के साथ साथ दूसरी जो गतिविधि है, पर्यटक जब आपके खेत में रुकेंगे तो आप उससे कमाई कर पाएंगे, उनको खाना खिलाएंगे तो उसके लिए अलग पैसा आप ले सकते हैं। यानी कि जो कमाई आपकी खेती से होती है 2 एकड़ में, अगर मान लीजिए 2 एकड़ में आपकी कमाई सालाना 2 लाख है, लेकिन अगर आप agro tourism साइट शुरू करते हैं तो आपकी ये कमाई है सालाना बढ़कर 15 से 20 लाख रुपए सालाना आराम से हो सकती है। ये फायदा हुआ पहला किसान को। और दूसरा फायदा होगा पर्यटकों को, यानी कि जो टूरिस्ट ग्रामीण जीवन को जीना चाहते हैं, सुकून का पल कुछ बिताना चाहते हैं प्रकृति के साथ और ऑर्गेनिक तरीके से वो अच्छा खाना खाना चाहते हैं, खुद एक्टिविटी करना चाहते हैं, खेतीबाड़ी से जुड़ना चाहते हैं, उनको एक रियल एक्सपीरियंस मिलेगा आपके फार्म में रुककर वहां पर खेतीबाड़ी करने का, और उनको मौका मिलेगा प्रकृति के साथ जुड़ने का, गांव जो गांव की ज़िंदगी है उसको समझने का, उसको महसूस करने का, उसके साथ जुड़ने का। तो ये दूसरा फायदा हुआ। और तीसरा फायदा होगा दोस्तों, आपकी जो लोकल कम्युनिटी है, जिस जगह पर आप रहते हैं वहां पर लोगों को फायदा होगा, क्योंकि उनको अलग से कमाई करने का मौका मिलेगा, उनको भी पर्यटकों के साथ वहां पर जुड़ने का मौका मिलेगा और वो दूसरी कई गतिविधियां चलाकर वहां पर कमाई कर सकते हैं। जैसे अगर वो जो सैलानी आते हैं उनके लिए अगर कोई व्हीकल की व्यवस्था करनी है, कोई वाहन चाहिए, उसके लिए वो व्यवस्था करेंगे तो उनको कमाई होगी। और आप जो कुछ एक्टिविटी करेंगे आप उनको काम भी दे सकते हैं। जैसे आपको रसोईया चाहिए होगा या आपको जो लोग चाहिए, जो टूरिस्ट आएंगे उनकी देखभाल करने के लिए, तो आप लोकल कम्युनिटी से उनको हायर करेंगे तो उनको भी रोजगार मिलेगा। तो ये बात हुई दोस्तों Agro Tourism की, आप शुरुआत कर सकते हैं बड़ी आसानी से। Agro Tourism की बात करें दोस्तों तो ये बहुत ही पुराना कंसेप्ट है, ये यूरोप में पहले से और अमेरिका में पहले से चल रहा है। लंबे वक्त से लोग वहां पर Agro Tourism के जरिए अच्छा पैसा कमा रहे हैं। दोस्तों भारत की बात करें तो भारत में Agro Tourism की शुरुआत 2004 में हुई, जब पहली बार कृषि पर्यटन विकास निगम बना, यानी कि Agro tourism development corporation बना और इसकी स्थापना पांडुरंग तवारे ने की, जिन्होंने पहला Agro Tourism बनाया था, Agro Tourism साइट बनाई थी। इसके बाद से भारत में बहुत जगहों पर अब Agro Tourism साइट बन चुकी है और लोग अच्छा पैसा कमा रहे हैं। अगर आप भी Agro Tourism शुरू करना चाहते हैं तो आपके लिए एक बहुत अच्छा मौका है और आप बहुत अच्छे से इसको सीख सकते हैं, पूरी डिटेल सीख सकते हैं, हर चीज़ सीख सकते हैं कि वहाँ पर आपको क्या क्या चीज़ें करनी है और कैसे करनी है। तो इसके लिए आपको सिर्फ एक काम करना है, फ्रीडम ऐप डाउनलोड करना है। फ्रीडम ऐप पर एक कोर्स है Agro Tourism का, उसको आप देख सकते हैं, सुन सकते हैं, समझ सकते हैं कि Agro Tourism के बारे में क्या क्या आपको करना होगा, Agro Tourism क्या चीज़ है, इसको आप कैसे समझ सकते हैं, कितना पैसा चाहिए, पैसा फंडिंग कहाँ से आएगी। आप जब Agro Tourism साइट शुरू करेंगे तो आपको पर्यटक कैसे आपके खेत तक पहुंचे, कैसे बुलाने हैं, ये भी आप बहुत अच्छे से वहां पर सीख पाएंगे, समझ पाएंगे। तो फ्रीडम ऐप आप डाउनलोड कर लीजिए, उस पर कोर्स देख सकते हैं। तो दोस्तों आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक, नई कहानी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए। अब दीजिए इजाज़त, नमस्कार।